फाइबर्स वो चीजें होती हैं which are used to make fabrics. अब ये जो अलग अलग मोनोमर्स जब ज्वाइन हो जाते हैं तो ये क्या बनाते हैं? पॉलीमर। रेयॉन हमें कहां से मिल रहा है? वुड पल्प से। जो नायलॉन है दिखने में लिश्कारे मारता है, मतलब शाइनी। ड्यूरेबल का मतलब बहुत देर तक चलते हैं, ठीक है। ये नहीं है कि एक दिन बाद खराब, पंद्रह दिन बाद खराब, एक महीने बाद खराब, नहीं। हमें पता है हम Plastic से घिरे हुए हैं। हमारे पास ये पेन है, इसकी भी कवरिंग Plastic की है, है ना। बॉटल्स हैं वो भी Plastic है, चेयर्स हैं वो भी Plastic है, टेबल है वो भी Plastic है। लेकिन कुछ प्लास्टिक्स ऐसे होते हैं जिनको हीट दो तो वो अपनी शेप चेंज कर लेते हैं, वो मोल्ड हो जाते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope बढ़िया होंगे, एकदम मजे से होंगे। क्या हाल चाल? कमेंट सेक्शन में एमएसटी। तो यार आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ उस चैप्टर की Rapid Revision जो ऑब्वियसली ठीक है माना न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, बट फिर भी बहुत बच्चे बोल रहे थे कि प्लीज इस चैप्टर को भी एक बार आप Rapid Revision में कवर कर दो, तो मैंने कहा why not, है ना। तो जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं अपने आज के चैप्टर के साथ, synthetic fibre and plastics. चलो तो भाई आज हमने डिस्कस क्या क्या करना है। हमने डिस्कस करना है कि सबसे पहले synthetic fibres क्या होते हैं। ये तो मतलब हमारा ना शुभारंभ इससे तो होता ही होता है, ये तो होना बहुत जरूरी है, इसके बिना कैसे चलेगा, है ना। बिल्कुल, चलो भाई, तो यहाँ पे synthetic fibres and plastics हमने पढ़ना है। सबसे पहले हमारे पास synthetic fibres क्या होते हैं और हमने डिस्कस करना है प्लास्टिक्स, है ना, मतलब टाइप्स ऑफ synthetic fibres क्या क्या होते हैं, वो चीज हमने जल्दी से डिस्कस करनी है। तो यहाँ पे अब हम जल्दी से देखेंगे तो ये चैप्टर है हमारा synthetic fibre and plastic, ये मैं तीसरी बार बता रही हूँ, तो जल्दी से हम आगे करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले what are synthetic fibres. तो हमें पता है फाइबर्स वो चीजें होती हैं which are used to make fabrics, जैसे कि नाइलॉन, जैसे कि रेयॉन, जैसे कि एक्राइलिक, जैसे कि पॉलिएस्टर। ये सब चीजें बनाने में यूज कौन होते हैं? फाइबर्स, ठीक है। तो फाइबर्स और synthetic fibres, सिंथेटिक का मतलब होता है जो आर्टिफिशियल हो, which are artificial. Artificial वो हर चीज है जो हमने बनाई है, है ना, चाहे वो हमारे इमोशंस हो, चाहे हम दुखी है तो हमें खुश दिखाना है, खुश है तो हमें दुखी दिखाना है, तो वो सब चीजें, वो सब क्या है? Artificial. We all are artificial, everything is artificial, कुछ चीज भी परमानेंट नहीं है, इवन हम भी परमानेंट नहीं है, है ना। तो यहाँ पे हर चीज क्या होती है? आर्टिफिशियल। तो जो भी चीज सिंथेटिक है मतलब artificial, which is man made, which is man made, ठीक है, या ह्यूमंस ने जो बनाई है। तो ये जो synthetic fibres होते हैं इसमें क्या होता है, हमारे पास ऐसे छोटे छोटे यूनिट्स होते हैं, उन यूनिट्स को जब हम ज्वाइन कर देते हैं, ये जो यूनिट्स हैं ये एक छोटे छोटे यूनिट्स होते हैं, जब हम इन्हें ज्वाइन कर देते हैं, है ना, ये जो एक छोटा यूनिट होता है इसे हम बोलते हैं मोनोमर। क्या बोलते हैं? मोनोमर। अब ये जो अलग अलग मोनोमर्स जब ज्वाइन हो जाते हैं तो ये क्या बनाते हैं? पॉलीमर। क्या बनाते हैं? पॉलीमर।
पॉली का मतलब होता है मैनी, मर का मतलब होता है यूनिट्स, कि बहुत सारे। मोनोमर क्या होता है? एक सिंगल यूनिट। क्या होता है? एक सिंगल यूनिट। एक सिंगल यूनिट जब ज्वाइन हो रहा है, है ना, तो वो क्या बना रहा है? बहुत सारे यूनिट्स इकट्ठे हो गए। तो यहाँ पे हमारे पास मैनी यूनिट्स जब बन जाते हैं तो वो होता है हमारे पास पॉलीमर। ठीक है, तो हमारे पास अब जो पॉलीमर है ये हमारे पास मैन मेड है, है ना, मतलब ये मैन बना रहा है, लेबोरेटरीज में बेसिकली ये चीज हमारे पास बनती है। अब इन्हीं पॉलीमर से, इन्हीं फाइबर से, इन्हीं फाइबर से हमने क्या किया, बहुत सारे हमने फैब्रिक्स जनरेट किए, है ना, बहुत सारा मटेरियल हमने जनरेट करना स्टार्ट किया। तो उसी चीज पे अब हम आगे जाएंगे। तो ये था हमारा चैप्टर की शुरुआत का, synthetic fibres क्या होते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे यूनिट्स ज्वाइन करके they make a polymer unit. सबसे पहला फाइबर जो है हमारे पास वो है रेयॉन। सबसे पहला फाइबर है रेयॉन। ये रेयॉन को अगर हम देखें तो इसमें क्या है, ये आपके पास रेयॉन का कपड़ा है। ठीक है, ये यूजुअली सिल्क के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है, सिल्क के साथ। अब सिल्क हमारे को कहां से मिल रही है भाई? सिल्क वॉर्म से। लेकिन रेयॉन हमें कहां से मिल रहा है? वुड पल्प से। ये जो वुड है इसकी जो पल्प वाला पार्ट है, तो ये जो वुड पल्प की क्या करवाई जाती है? रिएक्शन। वुड पल्प की कुछ रिएक्शंस करवाई जाती हैं जिसकी वजह से हमें क्या मिलता है? रेयॉन मिलता है। तो अब मुझे एक चीज ये तो पता चल गई कि ये तो आर्टिफिशियल है, ह्यूमंस ने बनाया, क्योंकि रियल सिल्क तो हमारे को सिल्क वॉर्म से मिल रही है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा हमने क्या देखना है कि जो रेयॉन है ये हमारे पास क्या होता है, थोड़ा सा चीपर है as compare to that of silk, है ना, इट इज चीपर, थोड़ा सस्ता है देन सिल्क। ठीक है, अब जो रेयॉन है हमारे पास, अगर मैं उसको, अगर मैं इसको कॉटन के साथ जोड़ दूंगी, अगर मैं इसको कॉटन के साथ जोड़ दूंगी, हम इससे बेडशीट्स बना सकते हैं। अगर मैं इसको वही कॉटन के साथ जोड़ दूंगी, अगर मैंने रेयॉन को ज्वाइन कर दिया कॉटन के साथ, तो मेरे पास इससे क्या मिल जाएंगी? बेडशीट्स। और अगर मैंने रेयॉन को ज्वाइन कर दिया वूल के साथ, है ना, क्योंकि रेयॉन जो है वो हमारे किसके साथ ज्वाइन हो सकती है? कॉटन के साथ भी ज्वाइन हो सकते हैं और वूल के साथ भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो अगर मैं वूल के साथ ज्वाइन कर रही हूँ तो हमें जो यहाँ पे मिलेंगे कारपेट्स। ठीक है, कारपेट्स मतलब जो मैट होते हैं, बड़े बड़े मैट्स होते हैं ना, उनको हम बोलते हैं कारपेट्स। तो ये था हमारे पास रेयॉन का काम कि हमारे को ये सबसे पहले तो आर्टिफिशियल सिल्क है, it is cheaper than silk silk and is known as the artificial silk, artificial silk. ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें नाइलॉन की, तो नाइलॉन को यूजुअली, यूजुअली नाइलॉन को कंपेयर किया जाता है वूल के साथ, यानी कि ऊन, है ना, ऊन के साथ, वूल के साथ हम इसे कंपेयर करते हैं। जो नाइलॉन है दिखने में लिश्कारे मारता है, मतलब शाइनी। इसका जो सरफेस होता है ना वो थोड़ा सा क्या होता है, शाइनी होता है, ठीक है। दूसरा ये जो होता है काफी अच्छा खासा ये स्ट्रॉन्ग होता है भाई, इसकी स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है, ये बहुत ज्यादा अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग होता है। तीसरा अगर हम देखें ये जो होता है नाइलॉन, है ना, इसको हम यूज करते हैं जैसे जब हम पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं, है ना, हम माउंटेन क्लाइंबिंग कर रहे हैं, अब पता लगे हम माउंटेन पे चढ़ रहे हैं, वो रस्सी एकदम से वो हो जाए और हम सीधा माउंटेन से ज़्यादा ऊपर पहुंच जाएं, तो वही सेम चीज़ है यहाँ पे। यहाँ पे जो रोप्स वगैरह इसकी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है ना, मैंने क्या बोला, इसकी स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, जिसकी वजह से क्या होता है इसको हम पैराग्लाइडिंग वगैरह, है ना, पैराग्लाइडिंग हो गया, माउंटेन क्लाइंबिंग हो गया, उस रोप्स में भी हम इसे यूज कर सकते हैं। माउंटेन क्लाइंबिंग एंड ऑल में भी हम इसे यूज कर सकते हैं। तो वो चीज थी हमारी नाइलॉन के साथ। तीसरा हमारे पास क्या है, नाइलॉन की स्ट्रेंथ इतनी अच्छी होती है that it is much more better than steel. तो इसकी स्ट्रेंथ जो है it is, it is also stronger than steel, ठीक है। ये स्टील से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता है, स्टेनलेस स्टील से ज्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता है। तो ये हमारे पास था नाइलॉन, ठीक है। तो इसका सरफेस जो है वो शाइनी है, है ना, अलग-अलग कलर्स हमें इसके देखने को मिल जाते हैं। वूल के कंपैरिजन में काफी स्ट्रॉन्ग है, थोड़ा चीपर भी है, चीपर है, है ना, as compare to the other things. हमने स्टार्ट करना है पॉलीएस्टर एंड एक्राइलिक के साथ। तो पॉलीएस्टर एंड एक्राइलिक में सबसे पहले ये भी क्या है, ऑब्वियसली दीज आर ऑल्सो, एक सेकेंड ये क्या हो रहा है, दीज आर ऑल्सो फाइबर्स, है ना। जो हमारे पास अब पॉलिएस्टर और एक्राइलिक है, है ना, ये भी हमारे पास क्या है, एक तरह का फाइबर ही है, है ना, फाइबर, synthetic Fibre है। अब ये जो है इसके अंदर हम अगर देखें तो इसका एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है पेट का। पेट का एग्जाम्पल आता है हमारे पास पॉलीथाइलीन टेरेफ्थैलेट। ये भी हमारे पास क्या है, एक Synthetic Fibre है, मतलब पॉलिएस्टर हमारे पास एग्जाम्पल है। तो नाम तो पता चल रहा है पॉलिएस्टर, मतलब ये भी क्या होगा, एक तरह का पॉलीमर होगा, बहुत सारे यूनिट से जुड़ के ये बना होगा, ठीक है। इसकी एक खासियत ये है कि इसमें से आप क्या कर सकते हैं, आप आप इसमें से क्या कर सकते हैं, आप इसमें से थिन फाइबर्स थिन फाइबर्स को निकाल सकते हैं। इसमें से हम बहुत पतले पतले फाइबर्स को भी निकाल सकते हैं। दूसरा, ये यूज कहाँ कहाँ पे होते हैं, they are used in making utensils, है ना। अगर आपको यूटेंसिल्स बनाने हैं, बर्तन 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 यूटेंसिल्स हो गए, है ना, वायर्स हो गई, उनको बनाने में भी हम इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम एक चीज देखें, जो हमारे पास पॉलिएस्टर, जो हमारे पास एक्राइलिक होते हैं, ये हमारे पास they are more durable, they are more durable. Durable का मतलब बहुत देर तक चलते हैं, ठीक है। ये नहीं है कि एक दिन बाद खराब, पंद्रह दिन बाद खराब, एक महीने बाद खराब, नहीं, दे आर ड्यूरेबल, ये बहुत देर तक आपके चलते हैं। और दूसरा, they are easily available, they are easily available, oh sorry affordable, they are affordable. ये क्या होते हैं, अफोर्डेबल भी होते हैं। तो ये हमारे पास कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे पीईटी मतलब पॉलिएस्टर एंड एक्राइलिक के। तो ये यहाँ पे हमारे यूटेंसिल्स में, वायर्स में, आप चाहें तो जो हमारी यहाँ पे बॉटल्स होती हैं जिनमें हम पानी भर के लेके जाते हैं, तो उन बॉटल्स वगैरह में भी हम इसे बना सकते हैं। तो फाइबर्स हमारे पास यहाँ पे हमने पढ़ा पॉलिएस्टर एंड एक्राइलिक। फिर उसके बाद हम आते हैं प्लास्टिक्स के ऊपर। तो प्लास्टिक्स भी क्या होते हैं, these are also polymers. Plastics भी क्या होते हैं, पॉलीमर्स। बहुत सारे यूनिट्स जो होते हैं वो ऐसे हमारे लिंक्ड होते हैं और वो Plastic बनाते हैं। अब जो प्लास्टिक्स हैं वो हमारे पास क्या हो सकते हैं, लीनियर भी हो सकते हैं और वो हमारे पास क्रॉस लिंक्ड भी हो सकते हैं। लीनियर Plastic का मतलब क्या होता है, जब हमारे पास ऐसे यूनिट्स जो हैं वो एक लाइन के अंदर ही जुड़े हुए हैं, तो ये हो गए लीनियर प्लास्टिक्स। लेकिन अगर मेरे पास वही यूनिट्स, वही यूनिट्स ऐसे दो अलग-अलग यूनिट्स हैं, है ना, दो अलग-अलग यूनिट्स हैं, उनको बीच में ऐसे ऐसे करके ज्वाइन किया हुआ है, जब वो बीच में ऐसे ज्वाइंट हैं, है ना, वो हमारे पास क्या हो जाएंगे, क्रॉस लिंक्ड, कि भाई इनके बीच में लिंकिंग हो रखी है, तो वो भी हमारे पास क्या है, प्लास्टिक्स ही होते हैं। अब जो हमारे पास प्लास्टिक्स होते हैं, इनकी दो टाइप्स होती हैं, प्लास्टिक्स की दो टाइप्स होती हैं। एक होते हैं हमारे पास थर्मोसेटिंग, एक होते हैं थर्मोप्लास्टिक्स, ठीक है। तो सबसे पहले हमें पता है हम Plastic से घिरे हुए हैं, हमारे पास ये पेन है, इसकी भी कवरिंग Plastic की है, है ना, बॉटल्स हैं वो भी Plastic है, चेयर्स हैं वो भी Plastic है, टेबल है वो भी Plastic है, स्टैंड्स हैं वो भी Plastic है, हर चीज से हम Plastic से घिरे हुए हैं। तो अगर मैं तुम्हें सिंपल सी एक बात बताऊं, जो हमारे पास प्लास्टिक्स होते हैं वो हमारे दो तरह के थे, राइट। हमारे Plastic टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है थर्मोसेटिंग एक होते हैं थर्मोप्लास्टिक। तो मेरे को पता है जो थर्मोसेटिंग है, तो थर्मो का मतलब होता है हीट, थर्मल का मतलब होता है हीट। तो यहाँ भी हीट देनी पड़ेगी, हीट तो हमें यहाँ भी देनी पड़ेगी। लेकिन अब दोनों में फर्क क्या आ रहा है, दोनों में व्हाट इज द फर्क? तो इनमें फर्क यह है, ये पूरी तरह से सेट है, इनको जितना मर्जी छेड़ने की कोशिश की जाए ये आराम से स्टेबल, सम, बिल्कुल फाइन सेट है, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप इन्हें जितनी मर्जी हीट दी जाओ ये मोल्ड नहीं होंगे, ये अपनी शेप को चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। They do not get moulded on heating. लेकिन कुछ प्लास्टिक्स ऐसे होते हैं जिनको हीट दो तो वो अपनी शेप चेंज कर लेते हैं, वो मोल्ड हो जाते हैं। जैसे कि एक पॉलिथीन, एक लिफाफा लो, उसे तुम हीट करो तो वो लिफाफा क्या होगा, अपनी पोजीशन, अपनी शेप चेंज करेगा, मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, है ना, तो वो मोल्ड होना शुरू हो जाएगा। तो they do get moulded on heating, ठीक है। तो अगर मैं सिंपल से एक एग्जांपल में बात करूं, जैसे हमारे पास बैकेलाइट, जो हमारे पास बैकेलाइट होता है या जो हमारे पास मेलामाइन होता है, है ना, ये हमारे पास क्या होते हैं जो हमारे यूटेंसिल्स वगैरह बनाने में यूज हो रहे हैं। अब यूटेंसिल्स जो हैं, अब वो तो हमारे पास यूटेंसिल्स हैं, वो तो हमेशा गैस के ऊपर रहेंगे, हीट होंगे, तो अगर गैस के ऊपर रहते रहते उनकी शेप मोल्ड हो रही है, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो इनको हम यहाँ पे ये आते हैं यूटेंसिल्स, यूज्ड इन यूटेंसिल्स, बर्तन वगैरह, ठीक है। लेकिन यहाँ पे वो चेंज हो रहे हैं, जैसे कि हमारे पास टॉयज हो गए, है ना, टॉयज वगैरह के अंदर पॉलिथीन हो गया, नॉर्मल पॉलिथीन, है ना, वो हमारे पास क्या है, थर्मोप्लास्टिक्स होते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं, जैसे हमारे पास टॉयज में जो Plastic यूज करते हैं, जब तुम इसे हीट करोगे ये अपनी शेप को मोल्ड कर लेंगे, चेंज हो जाएँगे हीट को लेके। लेकिन जब हम इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस की, है ना, तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में करंट आ रहा है, करंट हीट लेके आ रहा है, हीट प्रोड्यूस कर रहा है, है ना, तो उसकी वजह से ये अप्लायंसेस में कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, हमारे को ऑब्वियसली वो मोल्ड नहीं हो रहे हैं, अपनी पोजीशन में ही रह रहे हैं, अपनी शेप को मेंटेन करते हुए चल रहे हैं। अब आते हैं प्लास्टिक्स के कुछ characteristics, characteristics of plastics, characteristics of plastics. तो क्या तुमने कभी देखा है कि हमारे पास Plastic का कोई बर्तन है, है ना, Plastic का कोई बर्तन है या कोई और ऑब्जेक्ट तुम ले आओ, Plastic हमेशा क्या होते हैं, हल्के होंगे। Plastics are light, they are light, मतलब दे आर हल्के।
ठीक है। दूसरा अगर हम देखें, इसका दूसरा अगर हम देखें, प्लास्टिक्स जो होते हैं, अगर तुम उसे एयर में एक्सपोज कर दोगे, जैसे आयरन, उसको अगर हम ऐसे एयर में एक्सपोज कर देते हैं तो फिर उसके ऊपर रस्ट लगने लग जाती है, वो करोड हो जाता है। But plastic do not corrode, do not corrode, ठीक है। तीसरा ये क्या होता है, बहुत अनरिएक्टिव, एयर के अंदर ही तो पड़े हैं, है ना, एयर के अंदर पड़े हैं, एयर से रिएक्ट नहीं करे, जिसकी वजह से क्या हुआ, पानी से भी रिएक्ट नहीं कर रहे, जो वाटर वेपर एटमॉस्फेयर में है, तो ये क्या हो जाएंगे, यहाँ पे ये क्या हो जाएंगे, एक तो करोड नहीं होंगे, इनके ऊपर रस्ट वगैरह नहीं लगेगी, इनके ऊपर रस्ट वगैरह नहीं लगेगी, जंग वगैरह नहीं लगेगा, जंग जुंग इन पे नहीं लगता। और दूसरा, they are unreactive, they are, they are unreactive, ठीक है, दे आर अनरिएक्टिव। तीसरा ये क्या होते हैं, थोड़े से अफोर्डेबल, थोड़े से चीप हैं, है ना, these are affordable, easily available, है ना, अफोर्डेबल एंड इजीली अवेलेबल। फिर उसके बाद अगर हम बात करें, ये जो हमारे पास प्लास्टिक्स होते हैं, अफोर्डेबल हैं, इजीली अवेलेबल हैं, अनरिएक्टिव हैं। दूसरा हम यहाँ पे होते हैं, they are more durable, they are more durable. Durable का मतलब जो लॉन्ग टाइम चलते हैं, जो लॉन्ग टाइम आपका काम आएंगे, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करें, प्लास्टिक्स में हमारे पास होता है टेफ्लॉन, है ना, ये क्या होता है, टेफ्लॉन। इसको हम क्या यूज करते हैं, कुकिंग यूटेंसिल्स के अंदर, जो हमारे तवे वगैरह होते हैं, है ना, कुकिंग पैन्स वगैरह, कुकिंग यूटेंसिल्स में हम इसकी, कुकिंग यूटेंसिल्स में हम इनकी क्या लगा देते हैं, एक लेयरिंग कर देते हैं। उससे क्या होगा, उससे सिर्फ इतना सा होगा कि जो ऑयल वगैरह या ग्रीस वगैरह या ऑयल जो घी वगैरह जो भी होता है हम अपनी कुकिंग में यूज करते हैं, वो हमारे उसके साथ ना चिपक जाए, है ना। तो ये प्लास्टिक उसको हेल्प करता है कि वो उसमें ना चिपके, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज थी। तीसरा, जो हमारी इलेक्ट्रिक वायर्स होती हैं, जो हमारी अलग-अलग तरह की, जैसे हमारी ये इलेक्ट्रिक वायर है, इसके ऊपर कभी आपको ग्रीन कलर की कोटिंग दिख जाएगी प्लास्टिक की, कभी इसके ऊपर आपको येलो कलर की कोटिंग दिख जाएगी, कभी आपको इसमें रेड कलर की कोटिंग दिख जाएगी, है ना। अलग-अलग कलर की हमें वायर्स देखने को मिलती हैं। ये सब हमारे पास जो कोटिंग होती है ये भी प्लास्टिक की करी जाती है। क्यों? क्योंकि plastic is a bad conductor, it is a bad conductor of heat and electricity, bad conductor of electricity, ताकि आपको कोई शॉक भी ना हो। तभी जो इलेक्ट्रिक वायर्स है, therefore make coating in electric wires, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज थी हमारी प्लास्टिक की। तो आई होप आपको synthetic Fibre का मेन मेन टॉपिक जो हमारा Rapid Revision में हमने कवर किया है आपको समझ में आ गया होगा। ये मोस्ट मेन पार्ट था कि हमने कुछ फाइबर्स को डिस्कस किया एंड मेनली हमने प्लास्टिक्स को भी डिस्कस कर लिया। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर। Okay, bye everyone.